नमस्कार, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Reliance capital के बारे में, जिनके रिजल्ट आज ही जारी हुए हैं। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जानकारी को अपने मित्रों के साथ साझा करते रहें। अब हम कंपनी के रिजल्ट्स को देख लेते हैं। तो कंपनी के ये जो आंकड़े दर्शित हो रहे हैं ये करोड़ में है। अगर इनकम की बात करें, टोटल इनकम जो है क्वार्टर बीस में तीन सौ छप्पन करोड़ की थी, जो क्वार्टर इक्कीस में आकर दो करोड़ हो गई है। तो काफ़ी इनकम में जो है कमी आई है। अब अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर की, तो तेरह सौ तिरानवे करोड़ का जो पिछले वर्ष का जो इनकम था उसके अपेक्षा में इस वर्ष में पाँच सौ तिरसठ करोड़ आय हुई है। तो पिछले वर्ष की तुलना में अगर वार्षिक आय में देखें तो भी काफ़ी अंतर है, और अगर क्वार्टरली तिमाही आय में देखें तो वो भी काफ़ी हमें अंतर दिखाई दे रहा है। अब हम कंपनी के एक्सपेंसेस यानी खर्चों की बात कर लेते हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस जो हैं दो हज़ार आठ सौ सत्तावन करोड़ जो मार्च बीस में थे क्वार्टर में, वो तीन हज़ार आठ सौ सड़सठ करोड़ मार्च इक्कीस में हो गए। तो एक्सपेंसेस जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बढ़े हुए दिखाई दे रहे हैं। अब अगर हम ईयर ऑन ईयर की बात करते हैं तो छः हज़ार आठ सौ अंठावन करोड़ के स्थान पर ग्यारह हज़ार पाँच सौ पैंतीस करोड़, मतलब वर्ष बीस से वर्ष इक्कीस में एक्सपेंसेस जो है लगभग डबल नज़र आ रहे हैं। अब अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की बात करते हैं तो क्वार्टर बीस में दो हज़ार पाँच सौ एक करोड़ का लॉस हुआ था, जो दो दो हज़ार इक्कीस क्वार्टर मार्च में तीन हज़ार आठ सौ छप्पन करोड़ का हो गया है। और अगर पिछले वर्ष की बात करें तो पाँच हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ का जो लॉस था वो इस बार दस हज़ार नौ सौ बहत्तर का हो गया है। यही आंकड़े जो है प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाई दे रहे हैं। प्रॉफिट ऑफ द पीरियड जो है वो सेम यही आंकड़े हैं जो हमको इसमें प्रदर्शित होते दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं तो कंपनी के जो लॉस हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं, हमें कहीं भी प्रॉफिट्स नज़र नहीं आ रहे हैं। अब Reliance capital के अगर हम शेयर की बात करते हैं तो ग्यारह रुपये बीस पैसे पे कंपनी का शेयर जो है ट्रेड कर रहा था कल की डेट में। कंपनी का जो फिफ्टी टू वीक हाई है शेयर का वो चौदह दशमलव तीन पाँच था, और अगर फिफ्टी टू वीक लो की बात की जाए तो पाँच रुपये पंचानवे पैसे था। ये पाँच रुपये पंचानवे पैसे सत्ताईस मई बीस को लगा था, जबकि जो फिफ्टी टू वीक हाई है वो तीन जुलाई दो हज़ार बीस को इसका हाई लगा था। तो इस प्रकार ये कंपनी के जो डिटेल्स थे वो इस प्रकार थे। अब हम फंड जो इसके फाइनेंशियल ट्रेंड्स है उसकी बात कर लेते हैं। तो कंपनी का रेवेन्यू अगर हम देखते हैं तो दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस में हमको बढ़ा हुआ नज़र आ रहा है। ये आंकड़े हज़ार करोड़ में हैं, तो सत्रह दशमलव छः चार हज़ार करोड़, अठारह दशमलव आठ नौ हज़ार करोड़, बीस दशमलव छः नौ हज़ार करोड़ और तेईस दशमलव दो सात हज़ार करोड़। अब हमें रेवेन्यू तो बढ़ा हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हैं तो कंपनी ने दो हज़ार सत्रह में one point zero nine thousand crore का प्रॉफिट दिया था, उसके बाद लॉस में रही माइनस फोर पॉइंट सिक्स थ्री, फिर माइनस वन पॉइंट फाइव वन, फिर माइनस वन पॉइंट ज़ीरो एट। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि कंपनी के लॉसेस जो है ज़्यादा हैं प्रॉफिट से, तो पिछले तीन बार से लॉस में है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो दिसंबर बीस में one point five one promoters के पास थे शेयर परसेंटेज, जो मार्च इक्कीस में सेम है। अगर एफ आई एस की बात करें तो पॉइंट थ्री नाइन परसेंट थे, जो पॉइंट फोर टू हुए, थोड़ी सी बढ़ोतरी दिखाई देती है। डी आई एस की बात करें तो थ्री पॉइंट फोर नाइन के स्थान पर थ्री पॉइंट जीरो सेवन परसेंट हुआ है, मतलब डी आई एस घटे हैं। गवर्नमेंट का शेयर पॉइंट जीरो टू से था वही सेम है। पब्लिक होल्डिंग तिरानवे दशमलव नौ छः थी जो चौरानवे दशमलव तीन पाँच हो गई है। अदर होल्डिंग पॉइंट सिक्स फोर थी जो पॉइंट सिक्स फोर अभी भी है। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।